नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब सभी को नमस्ते। मैं आदित्य आप लोगों के सामने एक लेक्चर लेकर आ रहा हूँ, introduction to Python as a language, Python programming की सीरीज़ है। तो ये पहला लेक्चर आप लोग के लिए, और मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहूँगा, तो आपको कहीं भी कोई दिक्कत आए तो प्लीज़ पॉज करके या पीछे करके समझ लेना। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि लेक्चर में एक एक बात को आप तक पहुँचाऊँ। I will be, I will try my best to bring you the most the the concepts of Python in easy and very easy, very, uh, layman language. So don't worry about it. चलिए हम शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले मैं आप लोग को एक वीडियो दिखाना चाहूँगा। इस वीडियो को अगर आप ध्यान से देखेंगे, just have a look at it, I will play the video. And इस वीडियो में सबसे बड़ी बात आपको यहाँ, यहाँ ध्यान में देखनी होगी, 2008 से लेकर 2018 तक ये 10 इयर्स के अंदर कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस पॉपुलर रही हैं। अब वो कैसे पता चलेगा पॉपुलर हो है कि नहीं है? सिंपल सी बात है, आपके जो भी प्रोग्रामिंग, अ, करते हैं, आप में से जो भी प्रोग्रामर्स हैं या प्रोग्रामिंग को स्टार्ट कर रहे हैं, तो उनकी बेस्ट वेबसाइट होती है स्टैक ओवरफ्लो। तो स्टैक ओवरफ्लो के ऊपर जितने सवाल पूछे जाते हैं, राइट, और उतने सवाल जितने आप जितने ज़्यादा पूछेंगे, अब यही चीज़ निष्कर्ष होगी कि आप जितना सवाल पूछ रहे हैं, इसका मतलब आप उतने ही उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को काम कर रहे हैं उसके ऊपर। सो, ये वीडियो आपको देखना चाहिए, वेरी शॉर्ट वीडियो है, सिंपल सा देखिए। तो अभी देखेंगे, ध्यान से देखिएगा कि अभी ये प्रतिस्पर्धा चल रही है, कंपटीशन चल रहा है, अ, डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के बीच में। और आप नीचे डेट देख सकते हैं, और डेट में आपको दिखता दिख रहा होगा अप्रैल मई 2018, ये, ये आपका 2010 आ गया। अब 2010 के बाद अभी 2011 आता रहेगा। तो अभी फ़िलहाल जावा, पी एच पी, अभी सी, सी शार्प जो A S P dot net है, सी शार्प अभी टॉप पे है। Java will soon take over, देखिए जावा ने टेक ओवर कर लिया। अब देखिए Python आ रहा है, देखिए रेड कलर में धीरे धीरे Python आ रहा है। Right now it's in fifth position. तो अब Python ने पॉपुलैरिटी गेन करनी शुरू कर दी है, बाय 2013, धीरे धीरे वो आ रहा है। तो percentage of questions asked on Stack Overflow, ये, ये चीज़ दर्शा रहा है। तो ध्यान से देखिए, अब ये धीरे धीरे जावास्क्रिप्ट अभी टॉप पे है, जावा जावास्क्रिप्ट के बीच में प्रतिस्पर्धा चल रही है, जब बराबर चल रहा है। देखो it's very exciting to see that. So ये देखना, और P, अब पी एच पी भी पीछे नहीं है, राइट। अब Python ऊपर नीचे देखिए हो रहा है, सी शार्प और Python के बीच चल रहा है। Now Python will take over, third number पे आ गया Python, वेरी गुड। नाउ अभी, अभी भी जावा और Python अभी भी दोनों बराबर चल रहे हैं। Next Python takes over again, और बाय 2017 फेब एंड देन बाय 2018 नवंबर 2018 तक देखिए ये आ, आ जाएगा सितंबर, देखिए ये Python complete, Python now is at the top by 2018। So this was the thing, Python winning the war, <laughs> winning the race. Okay, so that's why Python इतनी पॉपुलर क्यों है। सो सबसे पहले बात है Python है क्या actually. So let me bring you to this thing.
मैं आपके पास ये लेकर आना चाहता हूँ। So Python is what? A high level programming language, simple high level है। अब ये हाई लेवल क्या चीज़ होती है भाई, सीधी सी बात है। अब हाई लेवल किसके लिए है, किसके लिए हाई लेवल है ये? भाई मेरे लिए हाई लेवल नहीं, कंप्यूटर के लिए हाई लेवल है, राइट। जिस कंप्यूटर सिस्टम से आप बातचीत कर रहे हो उसके लिए हाई लेवल है ये, क्योंकि कंप्यूटर सिस्टम तो बात करता है ज़ीरो और वन में, सिंपल। वो ज़ीरो वन की बात करेगा, उसको और किसी से मतलब नहीं है। वो बात करेगा कि भाई zero one zero one one zero one zero one zero, इसी में बात करेगा, nothing else. That is called that zero one, what we call it machine language. This is a machine language. और ये मशीन लैंग्वेज को कौन समझाएगा उसको? देखो आई मतलब एज अ ह्यूमन, अब मैं बार बार कंप्यूटर को थोड़ी कहूँगा one zero one zero one zero one zero, <laughs> तो ये तो नहीं कहूँगा ना। तो मेरे लिए ये आ, मुझे सब समझ नहीं आता, लेकिन कंप्यूटर के लिए लो लेवल है, उसको मशीन लैंग्वेज समझ में आती है, राइट। बट मैं प्रोग्रामिंग उसको सिखाऊंगा अपने तरीके से, तो कंप्यूटर के लिए वो हाई लेवल है। और इसी हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को करने के लिए सिंपल मेरा इंटरप्रेटेड जो फंडा है, इंटरप्रेटर का फंडा आता है। इंटरप्रेटर हो गया एक ट्रांसलेटर। ये मेरी भाषा को, जो मेरी जो Python जिसको मैं समझता हूँ, कंप्यूटर की भाषा में ट्रांसलेट कर देगा। सिंपल सी बात है दोस्तों, सिंपल सी बात है प्यारो, कि भाई एक मैं जिस भाषा में बात कर रहा हूँ वो कंप्यूटर के लिए हाई लेवल है, और मुझे जो समझ नहीं आता वो कंप्यूटर के लिए बहुत आसान है। तो बीच का एक बंदा आ गया, इंटरप्रेटर आ गया, और that will say okay I will be there to translate this Python language into machine language, ताकि दोनों की बातचीत वो आराम से करा सके। So this is interpreted language. Yes, it is very very interactive, बहुत इंटरेक्टिव है यार ये। मतलब आप सीधे सवाल पूछिए, you'll get immediate answer. Python will talk to you, will interact with you. This is the beauty of Python. Object oriented, object oriented आपने शब्द कई बार सुना होगा, सी, सी प्लस प्लस में, जावा में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड की बात ही आ रही है। ऑब्जेक्ट है क्या, ऑब्जेक्ट का फंडा क्या है। Like this pen I am holding right now, this is an object. इस ऑब्जेक्ट की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, इस ऑब्जेक्ट का size, shape, colour, what does it do. तो these are the things, the attributes related to an object. जैसे ये वॉच पहन रखी है, watch is an object here. तो इस वॉच के, अ, के वॉच, वॉच कैसे लगती है, राइट। वॉच का एक डायल होगा, या तो स्क्वायर होगा या गोल होगा, उसका एक स्ट्रैप होगी, या तो मेटल स्ट्रैप होगी या रबर स्ट्रैप होगी, वो रिस्ट पे ही पहनी जाएगी, ऑब्वियसली रिस्ट वॉच ही कही जाती है इसको, राइट। और किस लिए काम किस लिए आती है, what is the behaviour of the watch, जिससे हमें टाइम पता चले, राइट। हमें टाइम पता लग करना है। तो दिस इज एन ऑब्जेक्ट जिसके एट्रीब्यूट्स क्या है, shape of the dial, right, type of the strap, ये हो गए एट्रीब्यूट्स। तो ये हम इसके ऑब्जेक्ट की बात बाद में और अच्छे से डिटेल में करेंगे जब Python हम लेक्चर सीरीज में आगे हम ऑब्जेक्ट को और डिस्कस करेंगे फ्यूचर से, फ्यूचर में। तो अभी तो मैं आपको सीधा बता रहा हूँ सिंपल सा फंडा है कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड की बात अभी आप यहाँ पर जान लीजिए, एक जस्ट एन ओवरव्यू आप लोगों को दे रहा हूँ मैं, right. So moving on, beginners language, इससे ज़्यादा आसान बात हो ही नहीं सकती। इससे ज़्यादा कोई मतलब कोई भी लैंग्वेज इतनी आ, अच्छी, मतलब इतनी बढ़िया है नहीं है कि आप बिगिनरली समझ सकते हैं। You won't believe it my dear ones कि ninth class students, standard nine and standard ten, they are studying Python right now. मतलब मैंने जब Python सीखी थी, मुझे लास्ट ईयर ही मैंने टू इयर्स मुझे Python हो गए, एंड uh, ये चीज़ बहुत ही आसान है ये चीज़। सो, तो very very easy, very very easy. तो आप इसको बिगिनर्स लैंग्वेज है, you can start at beginning, anyone can do it, and if I can do it, I am a C language guy. So मैंने मैं सी लैंग्वेज को पकड़ा हुआ था, लेकिन when I studied Python तो मेरे लिए वंडर्स हो गए। तो very very easy guys, very very easy. So this is Python is interpreted language. Have you guys been clear? Okay, let's we move ahead. So अब मैंने आपसे बात की कि इंटरप्रेटर होता है। अब इंटरप्रेटर चीज़ है क्या? देखिए, एक्चुअल में कंपाइलर्स एंड इंटरप्रेटर्स की जो मैं बात करूं, इसको हम एक्चुअल में कहते हैं translators. We call it translators, right. अब ये ट्रांसलेटर्स क्या करते हैं? Translator, what is Google translator क्या करता है? गूगल ट्रांसलेट क्या करता है? One language to another language translate करेगा, राइट। कंपाइलर इंटरप्रेटर भी ये काम करते हैं। कंपाइलर क्या करेगा? ये भाई साहब, what will it do? It will compile the whole program, it whole page एक साथ करेगा, वन एट अ टाइम। क्या लिखा है? High level language to machine level language, H L L to M L L. मैंने थोड़ा शॉर्ट में लिखा है ताकि आपको अच्छे से बता पाऊँ। और ये भी ट्रांसलेट करता है, दोनों ही करते हैं, पर दोनों में फ़र्क क्या है? ये कहता है कि भाई मैं पूरे प्रोग्राम को एक साथ कन्वर्ट करूंगा, मैं एक एक को नहीं करूंगा। ये कहता है भाई मैं लाइन बाय लाइन ही करूंगा। तो थोड़ा स्लो हो जाता है इंटरप्रेटर लाइन बाय लाइन करने को, पर ये कहता है कि मैं पूरे डॉक्यूमेंट को करूंगा, ये कहता है कि मैं लाइन बाय लाइन करूंगा, राइट। और इसके आपके सी, सी प्लस प्लस, राइट, ये प्रमुख लैंग्वेजेस जो आपकी है। फिर it is use by Ruby, Ruby is also very good language, Perl, Python, P H P, ये सब इंटरप्रेटर का इस्तेमाल करते हैं, राइट। तो we'll be talking about interpreters from now on. और अब आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि कंपाइलर क्या होता है और इंटरप्रेटर क्या होता है। आर गाइस क्लियर? समझ आ रहा है? Right, thank you so much. अब हम और आगे बढ़ते हैं, पूरे इंटरेस्ट से हम पढ़ेंगे, पूरा जानेंगे एक दूसरे के इस चीज़ को। बहुत ही ईजी है, वेरी वेरी ईजी, और मेरी पूरी कोशिश रहेगी आपको ईजी वे में समझाने की, राइट। Thank you. सो आगे बढ़ते हैं, अब Python के कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं। अब यार देखो, हम हर चीज़ को जब भी हम जज करते हैं, कुछ जानने की कोशिश करते हैं, हम फीचर्स की बात करते हैं। ओके, तो फीचर्स की बात करने से पहले पहले आपको मैं बता दूं फीचर्स क्या हैं इसके। So let me tell you, It is easy to learn, right, very very easy to learn, क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा कि Python जो है it's beginners language guys, so it is easy to read, बहुत ईजी है, and easy to maintain, plus ये पोर्टेबल भी है, राइट, ये एक्सटेंडेबल भी है, ओके, ये स्केलेबल भी है। मतलब आप पोर्टेबल, आप लिनक्स पे काम कर रहे हैं, मैक पे काम कर रहे हैं, राइट, आपने एक प्रोग्राम बनाया, उसको आपको, अ, मैक पे आपने रन किया, फिर आपको विंडोज़ पे जाना है, विंडोज़ नहीं फिर उसके बाद लिनक्स पे जाना है, तो you can run your programs in all platforms, whether is it is Windows, whether it is a Mac PC. Mac PC कौन से होते हैं? एप्पल के, right, Mac operating system, Macintosh to be exact, right. इसके बाद आपके कौन से आगे? लिनक्स, लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन लाइक आपका यूबंटू हो गया, ओपन सीयूसी हो गया, और कई सारे प्रकार के हो गए। Red Hat is also very example, Fedora, number of distribution, इसको हम डिस्ट्रोस कहते हैं, डिस्ट्रो शॉर्ट में लिनक्स के डिस्ट्रीब्यूशंस को हम कहते हैं डिस्ट्रोज, राइट। देखो आपको मेरे लेक्चर में और बहुत जानकारी मिलती जाएगी, राइट। तो स्टे ट्यून्ड, जमे रहिए, सुनते रहिए और लिखते जरूर रहिएगा, नहीं लिखेंगे तो नहीं बात बनने वाली। ओके, अब ये कहते हैं एक्सटेंडेबल भी है कि मैं इसको एक्सटेंड कर सकता हूँ। कैसे कर सकता हूँ भाई? मैं और लो लेवल मॉड्यूल्स को ऐड कर सकता हूँ Python इंटरप्रेटर में, ज़्यादा फंक्शनैलिटी एक्सटेंड करने के लिए, ज़्यादा चीज़ आने के लिए। इसको हम और आगे अच्छे से देखेंगे। आप क्या करेंगे, आप इसमें आप Python से प्रेजेंटेशन बना सकते हो, आप Python से गेम्स बना सकते हो। यस, वही गेम्स जो आप वो फोन्स में खेलते हैं, राइट, फोन्स में, पीसीज में, you can design your own games, you can design anything. आप एक एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हो अपनी खुद की, राइट। तो बहुत एनिमेशंस क्रिएट कर सकते हो। Python ने सब कुछ कर दिया है, आपका मशीन लर्निंग से लेकर आपके एनिमेशन से लेकर एवरी डिपार्टमेंट मशीन, अ, आपका Python ने है। तभी तो Python पॉपुलर हुआ 2018 के बाद से। देखिए जैसे वो टॉप पे आया, आपने वो पार्स का स्केल देखा होगा, राइट। स्केलेबल, स्केलेबल उसको आप और स्केल कर सकते हो और बढ़ा सकते हो। आपको अब Python provides a good structure, बहुत ही बढ़िया स्ट्रक्चर देता है फॉर लार्ज प्रोग्राम्स, और बड़े प्रोग्राम्स को आराम से मैनेज आप कर, कर सकते हो, वेरी वेरी इजी। और इंटरेक्टिव मोड तो खैर इसका ये जो भी आपको पिछले स्लाइड मैंने बताया था, इंटरेक्टिव है Python, तो उसको भी हम आगे देखेंगे। It is very testing for and debugging, बहुत आसान है। एरर्स फाइंड आउट करने के तो बहुत अच्छे से बताता है ये, बहुत आसान है, बहुत ही आसान है। अब सी लैंग्वेज में आपको याद होगा ब्लू स्क्रीन आती है, आप वहाँ प्रोग्राम टाइप करते हो, फिर वो नीचे एक कंपाइलर एक पूरा प्रोग्राम इकट्ठा कंपाइल करके आपको एरर्स का पूरा समूह दे देता है कि ये ये एरर्स मिले, आप ये एरर्स निकालो। वो सिर्फ लाइन नंबर देता है, आप ढूंढते रह जाते हो एक्चुअल में एरर क्या है। बट यहाँ पे ऐसे दिक्कत बिल्कुल नहीं आने वाली, Python आपको क्लियरली बता देगा आपने कहाँ क्या गलती की हुई है। क्लियर।
सो, और देखते हैं अच्छे से, ये एक बेसिक Python दिखता कैसा, देखिए ये Python का लेटेस्ट वर्जन है 3.1, 10.1। मैं 3.10 नहीं कह रहा, 3.10 कह रहा हूँ। It's a version, it's not a fractional number, तो मैं वर्जन कह रहा हूँ। वर्जन 3 का टेंथ और वर्जन आया 3.10.1। और देखिए कब रिलीज हुआ है, मैं आपको डेट बता दूं, 6 दिसंबर 2021 को रिलीज हुआ है। तो Python डॉट ऑर्ग वेबसाइट पर जाके you can download it, simple सी बात है। Python as a broad standard library, पहले बहुत बढ़िया बात है। और फीचर्स देख रहे हैं इसके। फिर everything in Python is an object, हर चीज़ एक ऑब्जेक्ट है भाई। अब वो वेरिएबल वाला कॉन्सेप्ट नहीं है जो सी, सी प्लस में एक, एक वेरिएबल है, एक वैल्यू होल्ड करेगा, आप उसमें वैल्यू, नई वैल्यू डालेंगे या अपडेट करेंगे तो पुरानी वैल्यू को रिप्लेस कर देगा, ओवरराइट कर देगा। ये सब कॉन्सेप्ट Python में बिल्कुल नहीं है। Python पहले वैल्यू स्टोर कराएगा और वेरिएबल का जो नाम होगा वो उसको पॉइंट करवाएगा। मैंने शब्द बोल रहा हूँ पॉइंट, आगे पॉइंटर्स की बात आएगी। ये अच्छी बात है, if you are a C, C plus plus learner, आपने पॉइंटर्स पढ़े होंगे, डोंट वरी, Python में पॉइंटर्स है ही नहीं, क्योंकि Python में सारा कुछ इंप्लीमेंटेशन पॉइंटर से हो रहा है, राइट। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड भी है, पॉइंटर्स भी है, आपको कुछ अलग से एक्सप्लिसिटली पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है और बहुत ईजी है। अगर आप यहाँ पर ध्यान दें, राइट, मैंने क्या लिखा हुआ है, x equal to thirty six. अब मुझे यहाँ एक बार भी ये चीज़ नहीं देनी पड़ी कि int x equals to thirty six, मैंने ये बिल्कुल नहीं दिया। तो जैसी वैल्यू होगी, ये जो x होगा ये मेरा अपने आप इसका टाइप बन जाएगा। देखिए type as a function here जो बता रहा है मुझे, it's it's this object is of class int. मैंने आपको क्या बताया, इट इज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। ये क्या कह रहा है, क्लास कह रहा है ना, और आईडी, हर एक की आईडी जनरेट होती है। ये आईडी का फंडा और हम आगे देखेंगे, right. This very very easy guys, बहुत ही इजी है, मज़ा आ जाएगा। जितना मज़ा मुझे आपको पढ़ाने में आ रहा था उससे डबल मज़ा आपको पढ़ने में आएगा, I am sure about it. So with full attention and full मस्ती हम और इसको आगे पढ़ते हैं। वेरी वेरी इजी, राइट। अब और फीचर्स देखते हैं, बहुत फीचर्स हैं भाई। Python is a bundle of features, right. It provides interfaces to all major commercial databases. कुछ डेटाबेसेस आपको नाम बता देता हूँ, जैसे मोंगो डीबी फेमस है, मोंगो डीबी। और आपको देता हूँ एसक्यूएल तो आपने शायद सुना ही होगा, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। हम्म, और इस स्ट्रक्चर इसमें आपके आई थिंक ओरेकल भी आता है, राइट। ओरेकल भी आता है आपका, और आपका इसके अंदर दो चीज़ें एक और आती है, एक माइक्रोसॉफ्ट का एम एस एस क्यू एल भी आता है, राइट। तो ये एस क्यू एल जो मेजर डेटाबेसेस है, कमर्शियल डेटाबेसेस है, उनको पूरी ये इंटरफेस प्रोवाइड करता है, सब पूरा सब कुछ देगा। अब कहता है यार Python इज पानी की तरह है, किसी बर्तन में डालो आराम से डल जाएगा। It's so flexible, very very flexible, and it supports functional and structural programming methods as well as, oops, देखिए मैंने क्या बताया, ऊप्स, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड Programming. देखो बार बार बात आ रही है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये। It provides a very high level dynamic data type, high level dynamic data type. और डायनामिक क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इसके अंदर जैसे आप x equal to thirty six ले रहे हैं तो डायनामिकली समझ जाएगा कि thirty six is an integer value, तो ये उस वेरिएबल का टाइप बता देगा integer immediately. It's very very dynamic. Supports graphic user interface, G U I. मैंने आपको कहा था कि आप इसमें ऐप्स डेवलप कर सकते हैं, ऐप इंटरफेसेस बना सकते हैं, गेम्स बना सकते हैं, तो ऑब्वियसली जी you I support करेगा। ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन को हम आगे और अच्छे देखेंगे। ये गार्बेज कलेक्शन का फंडा क्या है, अगर मान लीजिए कोई, अ, मैंने वेरिएबल तो बना दिया लेकिन मैंने वैल्यू असाइन नहीं की, राइट, वैल्यू दे दी लेकिन मैंने उसको वेरिएबल असाइन नहीं किया, राइट, तो ये गार्बेज कलेक्शन कर रहा है, राइट। और it can be easily integrated with C, C plus plus, Java, जैसे Cython and Jython. Yes, these are the modules, these are modules. You can run your C language programs, C plus plus programs and Java programs using Python. तो Cython और Jython का फंडा आ गया इसके अंदर, राइट। ये बहुत ही इजी है, वेरी वेरी इजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब ये सारा फंडा बनाया किसने यार? Let's thank the person who did this for us. Meet, uh, Guido van Rossum. ये बंदा, इसका नाम ग्यूडो, uh, ग्यूडो वैन रोसम बंदा, ये एम्स्टर्डम में था, right, from Amsterdam, Netherlands country, very wonderful country. और इसमें इन्होंने since nineteen eighties he did this, in the late nineteen eighties conceptualize कर दिया था इन्होंने। ये देखो नेम को भी मैं देखो हाईलाइट कर रहा हूँ, ग्यूडो वैन रोसम, देखिए। And it publish, he published the first version of Python code, first version of Python code zero point nine point zero, I think आप लोगों को दिख जाएगा, zero point nine point zero, right, in February nineteen ninety one. ये वही साल है 1991 जब सोवियत संघ ब्रेक हुआ था और तब इंटरनेट की शुरुआत भी 1991 में हुई थी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण साल है, वेरी इंपॉर्टेंट ईयर, जब Python भी उसी समय आना शुरू हुआ था। लेकिन किसी ने Python बाद में आके, अ, पॉपुलर ज़्यादा हुआ है, पूरे वर्ल्ड में फैला है आज के डेट में। तो आप सोचिए तब से अवेलेबल है।
And it was derived from ABC programming language. ये आप, मैं आपको अच्छे से डिटेल में इसको अलग से बताऊंगा, ABC programming language actual में है क्या, अगले कुछ लेक्चर्स में बताऊंगा आपको। आ, अब इसमें अब ये बहुत अच्छी बात है कि रोसम भाई साहब जो हमारे very smiling face, very dashing personality, इन्होंने जो नाम सुना ये Python ही क्या कहाँ से चुना भाई इन्होंने, how did he came to Python? क्या उसको सांप पसंद था? नो वे। एक्चुअल में व्हेन ही वाज यंग, जब ये छोटे थे तो 1960s में एक सीरीज आती थी मोंटी Python's फ्लाइंग सर्कस। दो सीजन्स की सीरीज आई थी, 59 एंड 60, 60 एंड 61, इसमें दो आई थी 1960 एंड 61। तो उसमें उसको सर्कस ये जो शो था बहुत पसंद आया था टीवी पे, बहुत पसंद आया था। He used to love that show. तो उसने कहा मोंटी Python में से उसने Python चूज कर लिया, राइट। तो गाइस कोई भी अगर आपको कहता है ना, कोई भी पढ़ा के कहता है कि Python वही किसी को सांप को देख के याद आया था, अजगर को देख के याद आया, मैं कहा नो वे नो, Python इसको पसंद आया था क्योंकि इसको मोंटी Python फ्लाइंग सर्कस पसंद था। तो this is the history guys, meet this person, thank this person. इसके बारे में आप सारा जानने लिए पूरा नेट भरा पड़ा है, आप इसको सर्च ज़रूर करना। तो थैंक दैट पर्सन, बहुत ही अच्छी बात है ये। तो मैं तो थैंक करता ही हूँ जब मैंने पढ़ना शुरू किया था। तो आ, और देखते हैं 1997, 2000 में Python 1.x आ गया था, Python 2.x आ गया था। फ्रॉम 2006 टिल 2010 ये 4 साल चला। फिर 3.x भी आया, 3.x आया 2009, 2011, 2012, 2014, ये अपडेट होते गए 3.1, 3.2, 3.3 एंड 3.4, ये अपडेट होते रहे, राइट। बहुत ही आसान है। तो अब आपको बता दूं मैं, सिंस जनवरी 2020, फर्स्ट जनवरी 2020 को ऑफिशियली Python 2 को एंड ऑफ लाइफ स्टेटस मिल गया था, EOL, end of life, कि इसकी लाइफ खत्म, अब Python 3 ही चलेगा। तो अगर आप अभी भी Python डॉट ऑर्ग वेबसाइट पे जाएंगे, मैं मेंशन कर देता हूँ वेबसाइट को, Python dot O R G, right. इसके बाद आप वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको सब मिल जाएगा। आप वहाँ पर देखेंगे तो वहाँ पर लिखा होगा ऑफिशियली कि Python 2.x को officially end of life status मिल चुका है, अब वो ख़त्म हो चुका है, अब Python 3 ही चलेगा आगे। आगे Python अभी 3.10.1 आ चुका है, फिर धीरे धीरे और अपडेशंस आते रहेंगे, फिर Python 4 भी आएगा, 5 भी आएगा, बहुत चीज़ें आएंगी। तो अभी तो आप एक गोल्डन एज के अंदर, Programming की गोल्डन एज में आप जी रहे हैं। So stay tuned for it. और ये देखिए, मैं आप जो कह रहा था वही बात आपको बता रहा था, ध्यान से देखिए इसको। This is the home page of Python dot org website. आप यहाँ पे डाउनलोड्स पे जाएंगे, यहाँ पे डाउनलोड आपको दिख जाएगा। और ये Windows, Linux, Mac, OS, other OS सब के लिए अवेलेबल, अवेलेबल है। मैंने क्या कहा था, ये क्रॉस प्लेटफॉर्म एक Programming language है। You can use across all operating systems, all मतलब यार जो सिस्टम आपके पास है आप सब में इस्तेमाल कर सकते हो। तो this is the latest version, right. ये स्क्रीनशॉट आप देख लीजिए। And this is the website I was talking about, Python dot O R G org, right. तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लेटेस्ट वर्जन देखिए आप लोगों को मैंने अच्छे से प्यार से दिखा दिया। हाय, सो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ यूजफुल टूल्स हैं इसके, बहुत ही बेहतरीन यूजफुल टूल्स हैं कि Python जो है ना, वो अपने साथ एक टूल लेकर आता है आईडीएलई, ये साथ ही लेकर आता है आईडीएलई, राइट। और ये आईडीएलई कहता है, आईडीएलई एक्चुअल में है क्या, मैं आपको और आगे बताता हूँ। Python में आईडीईज होते हैं, जैसे आपके सी और सी प्लस में आईडीईज होते हैं। व्हाट आर आईडीईज, ये है क्या भला ये? इसे कहते हैं integrated desktop environment, right, integrated desktop environment, this is called IDE. और ये आईडी अभी एल क्यों लगा दिया इसने बीच में बेचारे ने? Why this L now? This L stand for light environment, light. तो इंटीग्रेटेड डेस्कटॉप लाइट एनवायरनमेंट इसने अपना बना दिया, आईडीएलई नाम का इसने एडिटर आपको दे दिया। और भी एडिटर्स आते हैं, स्पाइडर और जुपिटर, ये पार्ट्स आते हैं आपका एनाकोंडा डिस्ट्रीब्यूशन में बाय डिफॉल्ट, उसमें आप पाईचार्म भी डाल सकते हैं। एटम एक अलग से आईडीई, अलग से एडिटर आता है, एटम को आप यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं आपको एनाकोंडा कहा था ना, देखिए एनाकोंडा देखिए यहाँ प्रेजेंट भी है, ये दोनों एक के साथ हैं। पाईडेव भी अच्छा प्लेटफॉर्म है। एरिक देखिए <laughs> अजगर बना हुआ है। विम एडिटर, ये मैं आपको बता दूं, ये विम एडिटर, ये विम और थॉनी, थॉनी आपको मिल जाएगा रास्पबेरी पाई के अंदर। अगर आप लोगों को पता है रास्पबेरी पाई है क्या, रास्पबेरी पाई एक credit card size system on chip, छोटा सा कंप्यूटर है क्रेडिट कार्ड साइज का, छोटा सा एक हाथ में आ जाएगा आराम से। उसमें आपका built in Bluetooth, built in WiFi, चार यूएसबी पोर्ट्स, जिसमें दो यूएसबी 3.0 जो लेटेस्ट पाई 4 मॉडल है, और उसके अंदर आपको 1.5 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर, चार जी बी की रैम, आपको एस डी कार्ड में रास्पियन ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स बेस्ड है, उसको आपको बर्न करके लगाना है और आपको बस अपने H D M I port से टी अपना डिस्प्ले कनेक्ट कर लीजिए, बाकी यूएसबी पोर्ट से अपना कर लीजिए, राइट। ये सब चीज़ें आप कर लीजिए। This is your Linux base, ये सारा लिनक्स बेस है, राइट। और भी बहुत सारे तरीके, बहुत सारे हैं, राइट। तो this is thing what I plan to do, और आप इसको देख सकते हैं, you can just click it और सेव कर लीजिए इसको and then search for it, आप यूज़ कर सकते हैं। और भी कुछ टूल्स हैं हमारे पास, Django, CherryPy, pandas, web to py, Flask. Yes, Flask तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ऐप डेवलप करनी है, वेब ऐप डेवलप करनी है, ये बेस्ट चीज़ है। ये तो मैंने अच्छे से यूज़ किया हुआ है, तो आई प्लान दिस। पांडास भी बहुत बहुत ही बढ़िया है, बाकी मैं आपको यूज़ करके और दिखाऊंगा आगे।
सो, अब ऑर्गेनाइजेशन ऐसे कौन कौन से जो यूज़ करते हैं Python को, जैसे वेब डेवलपमेंट में गूगल, ए डब्ल्यू एस और गेम्स में बैटल फील्ड टू खेली होगी, बैटल फील्ड टू नहीं खेली, खेलने जाके ये सब Python में डेवलप की गई हैं। ग्राफिक्स देख लीजिए, ग्राफिक्स बहुत ही ज़बरदस्त है, फीचर एनिमेशन, ब्लेंडर थ्री डी सब में। साइंस में नासा तो उसको इस्तेमाल करता ही है, नोकिया, रेड हैट, आई बी एम, ये कंपनीज भी आपके सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में इस्तेमाल करती हैं। और देखिए, ये देखिए आपके सामने और बढ़िया ढंग से लेकर आ गया। ये मैं कह रहा हूँ यूट्यूब, <laughs> जहाँ पे ये लेक्चर अपलोड होगा, ये आप देख रहे होंगे YouTube best thing, Google, Dropbox, Raspberry Pi जो आपको कह रहा था, बिट टोरेंट, टोरेंट से आपको डाउनलोड करना है, NASA, and this is N S A, National Security Agency जो यूएस की एन एस ए है, राइट, एंड नेटफ्लिक्स, नेटफ्लिक्स देखते होंगे आप बिल्कुल, ये सारी एप्लीकेशन Python के अंदर है। These organisation they use Python in their things, right. ये चीज़ पूरी कैटलॉग आपके सामने मैं ले आया और बहुत ही विस्तृत तरीके से आप इसको एक जगह पॉज करके जूम करके देख लेना, बहुत ही आसान है इसमें। और मैं बीच में आ रहा हूँ तो मुझे <laughs> क्षमा करना, तो आप इसको आराम से देख लेना। थैंक यू गाइस, और thank you so much for listening to my video, thank you so much guys. और आगे और हम इसको पढ़ेंगे, राइट।